नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम राहुल है, ये मेरी वाइफ कोयल है और मेरी वाइफ सात महीने की प्रेग्नेंट है और हमारी शादी को समथिंग डेढ़ साल हो चुका है। तो आज की इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि आप कैसे पहचान सकती हैं बच्चेदानी में सूजन होने के लक्षण क्या होते हैं और ये क्यों होता है, मतलब इसके कारण क्या है, आप इनका कैसे पता लगा सकती हैं और इनके उपाय क्या हैं ठीक करने के लिए, आप इन्हें कैसे ठीक कर सकती हैं। तो देखिए गाइस, सबसे पहले हम बात करेंगे कि आपके पेट में अगर बच्चेदानी में कोई दिक्कत हो रही है, बच्चेदानी में सूजन है, तो उसके आपको लक्षण क्या दिखेंगे, आपको कैसे पता चलेगा। तो इसके तीन लक्षण हैं जो आपको बहुत आसानी से समझा देंगे। उससे पहले अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और इस वीडियो को लाइक किए बिना बिल्कुल भी ना जाए, क्योंकि गाइज़ अगर आप इस चीज़ को समझ लेते हैं और अपनी बच्चेदानी को फिट कर लेते हैं तो प्रेगनेंसी के चांसेस बहुत ज़्यादा आपके होने वाले हैं। सो गाइस, इसके तीन लक्षण हैं। नॉर्मली जब आप सेक्स करते हैं तो आपको ज़्यादा पेन होगा। जब आपके पीरियड्स आएंगे किसी भी समय पर, तो आपके पीरियड्स के समय पर जितना पीरियड पर दर्द होता है ना आपको, उससे थोड़ा सा डबल दर्द आपको देखने के लिए मिल जाएगा और आपको लगेगा कि आप ज़्यादा पेशाब जा रहे हैं। अगर आपको तीन लक्षण दिखते हैं तो आप समझ जाइए आपके जो बच्चेदानी है उसमें सूजन है, या पेशाब करते समय पर जलन होती है तो समझ जाइए आपकी बच्चेदानी में सूजन है। अब ये तो हो गए लक्षण। अब इसके होने के कारण क्या होते हैं, सूजन होने के कारण क्या होते हैं, इसके होने के भी तीन कारण हैं। अब वो क्या है मैं आपको बताता हूँ। इसके तीन कारण हैं जिनमें से मुख्यतः एक है, अगर आप ज़्यादा सेक्स करते हैं तो बच्चेदानी में सूजन आने वाली है, और आप अपनी भूख के अनुसार यानी जितना आपको खाना खाना है उसके अनुसार अगर आप ज़्यादा खाते हैं तो भी आपके बच्चेदानी में सूजन आ सकती है। अगर आपके किसी भी तरीके की दवाई चल रही है और काफ़ी लंबे टाइम से आप दवाई दवाई खाते जा रहे हैं तो भी आपके बच्चेदानी में सूजन आ सकती हैं। अब गाइस, इसके बारे में मैं आपको बताऊंगा कि आप इनसे कैसे बच सकते हैं, आपको किन चीज़ों को सेवन करना चाहिए जिनसे आपकी ये समस्या दूर हो जाए। इसको ठीक करने के भी तीन उपाय हैं, अब वो क्या हैं वो भी आप इसे अच्छे से समझ लीजिए। गाइस, आपको सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि जो सबसे मोस्ट है कि आपको दूध और बादाम जितना खा सकें इतना यूज़ कीजिए, थोड़ी सी गर्म चीज़ों का आप इस्तेमाल कीजिए। आप ये मत डरिए कि गर्मी है या फिर सर्दी है या बरसात है, आप दूध और बादाम का ज़्यादा से ज़्यादा सेवन करें तो ये जो मतलब दिक्कत है आपकी सही हो सकती है। या फिर आप दूध और हल्दी का ज़्यादा सेवन करें तो बच्चेदानी की सूजन ठीक हो सकती है। और एक जो मोस्ट है कि आपको सेक्स से दूर रहना पड़ेगा। अगर आप थोड़ा सा दूर रहते हैं तो ही आपकी वाइफ को फ़ायदा होने वाला है, तो ही वो ठीक हो पाएंगे। सो गाइस, आज की वीडियो में इतना ही। आपको ये वीडियो कैसी लगी कमेंट में जरूर बताना। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके जरूर जाना। आज के लिए इतना ही, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, love you to all, take care.